Hello student, I am a teacher from the Indian Revolutionary School. बच्चों, हम लोगों ने चैप्टर नंबर थ्री पढ़ा था, ठीक है? और आज हम लोग इसके एक्सरसाइज के बारे में जानेंगे क्या कैसे करना है, ठीक है? चैप्टर आपका था कीज़ एंड कीबोर्ड। सो हम लोग आज इसका एक्सरसाइज देखेंगे, ठीक है? तो फर्स्ट क्या है, सेक्शन वन। सेक्शन वन में ए क्या बोल रहा है, answer these questions orally. Orally in the sense कि आपको बस बोल के बताना है इसका कि आ, इनके आंसर क्या होंगे, आपको राइट नहीं करना है। फर्स्ट क्या है, इज़ कीबोर्ड एन इनपुट या output device. Is keyboard an input और आई आउटपुट डिवाइस। तो ये इनपुट या आउटपुट होता है ना डिवाइस, क्या है, इनपुट होता है ना। तो आप लोग क्या बोलोगे, yes keyboard is input device, ठीक है। सेकेंड क्या है, how many keys does a keyboard have. Keyboard पे कितने कीज़ और जो बटन होते हैं कितने होते हैं, वन ज़ीरो फोर या फिर वन हंड्रेड फोर, ठीक है। What are letter keys, what are letter keys. So हम लोग बोलेंगे लेटर कीज़ जो टाइपिंग करने के लिए जो आ, होते हैं उसके थ्रू हम लोग क्या करते हैं, लेटर की टाइपिंग करते हैं, उसको लेटर कीज़ बोलते हैं, ठीक है। Section B, tick the correct option, ठीक है। देयर आर, अभी देखो इनमें से बीच में क्या मेंशन होगा, there are letter keys on the keyboard. कितने कीज़ होते हैं, there are twenty four letter keys, no, twenty five, no, twenty six, yes twenty six होते हैं ना, हम लोगों ने पढ़ा था ट्वेंटी सिक्स लेटर कीज़, ठीक है। The is a small blinking mark on computer screen, क्या होगा, एरो होगा, माउस, कर्सर। कर्सर के लिए हम लोगों ने पढ़ा था ना, कर्सर जो होता है एक छोटा सा ब्लिंकिंग लाइन के जैसे होता है हमारे मॉनिटर स्क्रीन पे, ठीक है, या फिर कंप्यूटर स्क्रीन पे। थर्ड क्या है, is the longest keys on the keyboard. यहाँ पे लॉन्गेस्ट की कौन सा होगा, कैप्स लॉक की, नहीं, एरो की, नहीं, स्पेस बार की, यस स्पेस बार की, ठीक है। तक क्लियर हो गया आप लोग को। अब हम लोग सेक्शन टू देखते हैं, ठीक है। Fill in the blanks. The इसमें आप लोग को बीच में जो भी मेंशन करना है क्या होगा, द कीबोर्ड इज एन क्या होगा, इनपुट डिवाइस।
Input device. The button on the keyboard are called, क्या बोलते हैं? कीज। क्या बोलते हैं? Keys. There are 104 keys on the keyboard. ठीक है। The is the small mark on the screen, uh, screen that show us our position. क्या होता है यहाँ पे? मैंने अभी ऊपर ही बताया ना, कर्सर। क्या होता है? कर्सर। ठीक है, इसके बाद हम लोग देखेंगे number keys are also called. Number keys को क्या बोलते हैं? न्यूमेरिक की। क्या बोलते हैं? न्यूमेरिक की। ठीक है, न्यूमेरिक की या कीज। ठीक है, the longest key on the keyboard is, तो मैंने ऊपर बताया ना, ठीक है, क्या होगा? स्पेस बार कीज। ठीक है, सॉरी की, ओनली की होगा। ठीक है, स्पेस बार की। ठीक है, तो क्लियर हो गया आप लोग को। अब हम लोग इसके आगे देखते हैं हमें क्या करना है। हाँ, यहाँ पे आप लोग को कुछ फिगर दिए हुए हैं जो आप लोग के चैप्टर से रिलेटेड है। आप लोग को बताना है कि जो फिगर के बारे में यहाँ पे बता रहा है वो सही है या नहीं। स्टेट ट्रू और फॉल्स। ट्रू मीन्स सही, फॉल्स मीन्स गलत। You can, यहाँ पे देखो क्या है, यहाँ पे इंटर लिखा है ना, you can, uh, enter to give space between two words. Space के लिए इंटर की यूज़ करते हैं या फिर नेक्स्ट लाइन में जाने के लिए? नेक्स्ट लाइन में जाने के लिए। यहाँ पे गलत होगा ना, क्योंकि यहाँ पे तो इस, अ, स्पेस देने के लिए स्पेस बार की का यूज करते हैं ना, तो ये क्या होगा? फॉल्स। ठीक है, यू कैन यूज़, ये क्या है? Delete to go to the next line और पैराग्राफ वाइल राइटिंग, गलत है ये भी। ठीक है, डिलीट का तो हम लोग परमानेंट डिलीट करने के लिए यूज़ करते हैं ना, नेक्स्ट पैराग्राफ पे जाने के लिए थोड़ी ना करते हैं। तो इसका क्या होगा यहाँ पे? फॉल्स। अब यहाँ पे देखो दिया यू कैन यूज़, ये सिंबल्स दिए हुए हैं जो इस इन नंबरों पे हैं जिनका हम लोग यूज करते हैं नंबर, अ, जब हम इन नंबरों को लिखते हैं कंट्-, अ, तो ये ऊपर के ऐसे न्यूमेरिक कभी इसी इन्हीं नंबरों पे यूज होता है। तो ये सही है ना, सारे वन के ऊपर टू के ऊपर ये सारे नंबर हमारे कीबोर्ड पे बने होते हैं, तो ये क्या होगा? True. You can use caps lock to write letter in capitals, बिल्कुल सही है, ये तो सही है, ये भी क्या होगा? True. You can use, uh, num lock to type letters, नहीं, ये तो न्यूमेरिक है ना, ये क्या है? न्यूमेरिक है।
तो यहाँ पे ये क्या होगा? नंबर टाइप के लिए होता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा? ये फॉल्स होगा। You can use to erase, ये क्या है? बैक स्पेस की है ना, अगर बैक स्पेस हमें कोई अगर कुछ भी इरेज करना है लिखा हुआ, तो यहाँ पे ये क्या है? ट्रू, ठीक है। तो ये आप लोग को क्लियर हो गया। अब हम लोग अगला क्या है? आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस, ठीक है, इन क्वेश्चंस का आंसर देना है, तो इनको अब हम लोग कॉपी पे करेंगे इसको, ठीक है। चलो तो अब हम लोग आंसर राइटिंग करते हैं। यहाँ पे क्वेश्चंस आप लोग के हैं और इधर मैंने क्वेश्चंस आंसर साथ में लिख दिया है। तो चलो देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन आपका जो है क्या कहता है, what is the key, what is the keyboard, what are there on it, ठीक है। A keyboard is an input device. Keyboard क्या है? एक इनपुट डिवाइस है। It has a number of button on it called keys, ठीक है। इसके ऊपर जो भी नंबर ऑफ बटन्स हुए हैं उनको क्या बोलते हैं? कीज बोलते हैं, की बोलते हैं, ठीक है। Second question, what are keys, ठीक है। सेकेंड नंबर का क्वेश्चन आपका, what are keys, what are their function, ठीक है। Number of buttons on keyboard is called keys. Number of buttons on keyboard is called keys. We use this mainly for typing. Keys का यूज हम लोग कब करते हैं? टाइपिंग करने के लिए। किसके लिए? टाइपिंग करने के लिए, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है आपका question number third, name different type of keys on the keyboard. Name different types of keys on the keyboard. Different types of keys की क्या, कौन कौन से की होते हैं डिफरेंट टाइप ऑफ के? These are the letter keys, numeric keys, special character keys, function keys, arrow keys and special keys, ठीक है। These are the letter keys, numeric keys, special character keys, function keys, arrow keys and special keys. Four number question आप लोग का क्या बोल रहा है? What are the function of letter and number keys. What are the function of letter and number keys. First क्या है? लेटर कीज। चलो लेटर कीज के बारे में पढ़ते हैं। Letter keys are used for typing letters and words, ठीक है। लेटर कीज का हम लोग यूज कब करते हैं? टाइपिंग करने के लिए लेटर एंड वर्ड्स को। There are twenty six letters keys on the keyboard. यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स लेटर कीज होते हैं, ठीक है। जितने आपके अल्फ़ाबेट में कितने होते हैं अल्फ़ाबेट आपके सेम, उन्हीं को लेटर कीज बोलते हैं। वो लेटर ही ना होते हैं आपके A to Z twenty six होते हैं ना, होते हैं, तो वही है। यहाँ पे लेटर कीज उतने ही होंगे जितने आपके अल्फ़ाबेट होंगे, अल्फ़ाबेट के जितने नंबर होंगे, ठीक है।
उसके बाद क्या है? Number keys. Number keys are used for typing for numbers. Number keys का यूज हम लोग नंबर्स टाइपिंग करने के लिए करते हैं, ठीक है। These keys are also called numeric keys. इनको क्या बोलते हैं? न्यूमेरिक कीज भी बोलते हैं। There are ten number keys each on both side from zero to nine, ठीक है। ज़ीरो टू नाइन यहाँ पे भी देखो नंबर कीज उसी को बोलते हैं ना, तो ज़ीरो टू नाइन को ज़ीरो से नाइन कितना हो गया? टेन हुआ ना, तो इसको न्यूमेरिक कीज बोलते हैं या फिर नंबर कीज बोलते हैं। What is a cursor, state its function, ठीक है। What is a cursor. Question number five, the cursor is a small blinking mark on the computer screen, ठीक है। The cursor is a small blinking mark on the computer screen. It shows the position where a letter, number और सिंबल कैन बी टाइप्ड। ये पोजीशन बताता है कि आप कहाँ पर हो, कंप्यूटर स्क्रीन पे टाइपिंग कर रहे हो, नंबर लिख रहे हो या फिर जो भी सिंबल जो भी हम करते हैं उसको बताता है, ठीक है। समझ में आया आप लोग को? जो सिंबल है, कुछ भी हम जो, जो भी हम लोग करते हैं मॉनिटर स्क्रीन पे, वहाँ पे वो जाके ब्लिंक करता है, बताता है हमें, ठीक है। Question, state the functions of their three special keys. तीन स्पेशल कीज के बारे में बताना है। State the functions of any three special keys. तो पहला special keys space bar key. Space bar key to give a small gap between each word और अ लेटर, ठीक है। स्पेस बार की का यूज हम लोग कहाँ करते हैं? किसी भी लेटर या वर्ड के बीच में गैप देने के लिए, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद क्या है? सेकेंड है बैक स्पेस की, ठीक है। बैक स्पेस की में क्या होगा? Back space key is to erase anything typed on the left of the cursor, ठीक है। बैक स्पेस की जो भी लेफ्ट साइड में टाइपिंग होती है उसको इरेज करने के लिए हम लोग करते हैं, ठीक है, उसको इरेज करने के लिए, हटाने के लिए। थर्ड क्या है? Delete key. Delete key is use to erase anything typed on the right of the cursor. Back space की हटाने के लिए और डिलीट की डिलीट करने के लिए, एकदम परमानेंट हटाने के लिए यूज करते हैं। जहाँ पे भी कर्सर है उसके राइट साइड में जो भी चीज़ें लिखी होती हैं उसको सेलेक्ट करके हम डिलीट की पुश करते हैं और डिलीट हो जाता है, ठीक है। तो ये आपके थ्री फंक्शंस कीज़ हैं, ठीक है। कौन कौन से हमने पढ़ा? हाँ, space bar, back space and delete key. तो आप लोग सारे लर्न कर लेना एंड राइट कर लेना। होमवर्क मिले तो उसको आप लोग ज़रूर से सॉल्व करके भेजा करो, ओके।